आज की कहानी एक ऐसे शख्स के बारे में है जो कैसे एक करोड़पति से आतंकवादी बन गया और फिर उसने सालों तक पूरी दुनिया में आतंकवाद फैलाया, जिसके घाव आज भी पूरी दुनिया झेल रही है। ओसामा बिन लादेन का जन्म 10 मार्च सन उन्नीस सौ सत्तावन को सऊदी अरब में एक समृद्ध व्यापारी परिवार में हुआ था। उनके पिता मोहम्मद बिन लादेन एक बड़े बिल्डर थे, जिनके 50 से भी ज्यादा बच्चे थे। लादेन उनके सत्रहवें बच्चे थे। सन 1968 में जब वो 11 साल के थे तो एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनके पिता की मृत्यु हो गई। विरासत में उनको 8 करोड़ डॉलर मिले, जिससे वो जवानी में ही करोड़पति बन गए। ओसामा ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा के बाद सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए जेद्दा में किंग अब्दुल अजीज विश्वविद्यालय में दाखिला ले लिया। यहीं से इस्लामी धर्म और राजनीति में उनकी रुचि गहरी हो गई। साल उन्नीस सौ उन्नासी में जब सोवियत संघ ने अफगानिस्तान पर आक्रमण किया तो ओसामा ने मुजाहिदीन का समर्थन किया और अफगानिस्तान जाकर सोवियत सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी। उन्होंने मुजाहिदीन के लिए धन और हथियार जुटाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस लड़ाई ने ओसामा के विचारों को कठोर बना दिया और उन्हें वैश्विक इस्लामी राज्य की स्थापना की दिशा में प्रेरित किया। साल 1988 में ओसामा ने अल कायदा नामक आतंकवादी संगठन बनाया। इस संगठन का उद्देश्य वैश्विक इस्लामी राज्य की स्थापना करना और अमेरिका तथा उसके साथी देशों के खिलाफ जिहाद छेड़ना था। साल 1991 में सरकार विरोधी गतिविधियों के चलते सऊदी अरब ने उसकी और उसके परिवार की नागरिकता वापस ले ली और उसे देश से निकाल दिया। इसके बाद ओसामा ने सूडान में शरण ले ली। 7 अगस्त 1998 को उसने अफ्रीकी देशों केन्या और तंजानिया में अमेरिकी दूतावासों पर बम विस्फोट करवाए, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए और हजारों लोग घायल हुए। साल 1999 में अमेरिका ने उसे दुनिया के 10 सबसे मोस्ट वांटेड आतंकवादियों की लिस्ट में डाल दिया, जिससे वो आग बबूला हो गया। उसने अमेरिका से बदला लेने के लिए कभी न भुलाए जा सकने वाले हमले का मास्टर प्लान बनाया और दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवादी हमला करवाया। 11 सितंबर 2001 को उसने अमेरिका में 4 हवाई जहाजों को हाईजैक करवाया।
इन हवाई जहाजों को उसने न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और पेंटागन से टकरा दिया। इन हमलों में लगभग तीन हज़ार लोग मारे गए और छह हज़ार से ज्यादा लोग घायल हुए। इससे पूरी दुनिया दहल उठी। इसके तुरंत बाद अमेरिका ने ओसामा की खोज तेज कर दी। वह यहां वहां छिपता रहा। आखिरकार 2 मई 2011 को अमेरिकी नेवी सील्स की एक टीम ने आधी रात में पाकिस्तान के एबटाबाद में हमला करके उसे मार गिराया। ओसामा बिन लादेन की मौत के बाद अमेरिकी नेवी ने उसकी लाश को अरब सागर में फेंक दिया ताकि आतंकवादियों के लिए उसका मकबरा एक श्रद्धांजलि स्थल न बन सके। ओसामा बिन लादेन की कहानी हमें सिखाती है कि कैसे एक व्यक्ति की सनक और पागलपन पूरी दुनिया को न भूलने वाले गहरे घाव दे सकती है और साथ ही बताती है कि वैश्विक शांति और सुरक्षा के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग तथा सतर्कता कितनी महत्वपूर्ण है।